नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 30 अगस्त, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Patna high court में Personal Assistant पदों पर निकली भर्तियां। जानिए Rakhi का क्या है शुभ मुहूर्त। स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के लिए करे आवेदन। जिला स्तरीय विज्ञान कांग्रेस के लिए आवेदन शुरू। आज आसमान में दिखेगा Super Blue Moon. अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Patna high court में Personal Assistant पदों पर निकली भर्तियां। Patna high court ने Personal Assistant पदों पर भर्ती के लिए अधिसूचना जारी की है। यह भर्तियां Personal Assistant पदों के लिए की जानी है। कुल पदों की संख्या 36 है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार आधिकारिक website patna high court dot G O V dot in के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 18 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। वहीं फीस भुगतान की अंतिम तिथि 20 सितंबर 2023 तक है। आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की आयु 1 जनवरी 2023 को 18 वर्ष से कम और 37 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। हालांकि आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए ऊपरी आयु सीमा में छूट लागू है। वहीं इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थी को किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से स्नातक पास होना चाहिए। इसके अलावा इंग्लिश शॉर्ट हैंड व इंग्लिश टाइपिंग में सर्टिफिकेट प्राप्त होना चाहिए। किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से कंप्यूटर कोर्स में डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट का 6 महीने का कोर्स होना चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। बिहार राज्य फसल सहायता योजना Kharif 2023 मौसम हेतु करे ऑनलाइन आवेदन। क्या आप भी बिहार के रहने वाले हैं और आपकी भी खरीफ फसल 20% या फिर 20% से अधिक क्षतिग्रस्त हुई है तो आपको बिहार सरकार 7,500 रुपए से लेकर 10,000 रुपए तक का मुआवजा देने वाली है। बता दें कि इस योजना का लाभ रैयत, गैर रैयत तथा आंशिक रूप से रैयत दोनों श्रेणी के किसानों को मिलेगी। ऐसे में वे किसान जो इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं उन्हें इसके लिए आवेदन करना होगा। आवेदन करने के लिए किसान को सहकारिता विभाग की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash state dot Bihar dot G O V dot in slash cooperative पर जाकर ऑनलाइन आवेदन करना होगा, जो कि बिल्कुल निःशुल्क है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 31 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आप टोल फ्री नंबर 1800 1800 110 पर कॉल कर संपर्क कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के तहत एक फसल से ज्यादा फसलों के चयन की सुविधा मिलती है। योजना अंतर्गत अधिकतम 2 हेक्टेयर प्रति किसान हेतु सहायता राशि का भुगतान किया जाता है और नगर पंचायत, नगर परिषद क्षेत्र के किसान भी इस योजना का लाभ प्राप्त करने के योग्य हैं। जानिए Rakhi का क्या है शुभ मुहूर्त। इस बार लोग Raksha Bandhan को लेकर इस उलझन में पड़े हैं कि यह त्योहार कब मनाया जाएगा, 30 अगस्त यानी कि आज या 31 अगस्त यानी कि कल। ऐसे में ज्योतिष के अनुसार Raksha Bandhan का पावन पर्व श्रावण शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को मनाया जाता है और इस वर्ष श्रावण शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा की शुरुआत 30 अगस्त यानी कि आज दिन में 10-12 बजे से शुरू हो जाएगी, लेकिन 10-12 से भी मृत्यु लोक पर भद्रा हो रही है। ऐसे में Raksha Bandhan का त्योहार आज रात्रि आठ अंठावन के बाद मनाया जाएगा। वहीं हिंदू कैलेंडर के अनुसार इकतीस अगस्त को श्रावण पूर्णिमा की तिथि सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक रहेगी और इस दौरान भद्रा का साया भी नहीं रहेगा। इस वजह से इकतीस अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच बजे तक Rakhi बांधना शुभ रहेगा। अगर हम Raksha Bandhan के पौराणिक महत्व को देखें तो ऐसा माना जाता है कि राजसूय यज्ञ के समय भगवान कृष्ण को द्रौपदी ने रक्षा सूत्र के रूप में अपने आंचल का टुकड़ा बांधा था। इसके बाद बहनों द्वारा भाई को Rakhi बांधने की परंपरा शुरू हुई। बिहार के पर्यटन में आज हम बात करेंगे तिब्बती मंदिर के बारे में। तिब्बती मंदिर बिहार के बोध गया में स्थित तिब्बती शास्त्रों और कई बौद्ध प्रतीकों से अलंकृत धार्मिक केंद्र है, जो खुद में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। महाबोधि मंदिर के समीप इस मंदिर ने अपने कुछ विशेष कारणों से अपनी अलग छवि बनाई है। यहाँ एक 10 मीटर ऊंचा धर्म चक्र है, जिसे सुनहरे और लाल रंग में रंगा गया है। लोगों की ऐसी आस्था है कि इस चक्र को बाएं से दाएं तीन बार घुमाने से उसके द्वारा किए गए सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। तिब्बती मंदिर का माहौल काफी शांत है और यहाँ पर लोग साधना भी करते हैं। यह बौद्ध धर्म के लोगों के धार्मिक स्थलों में से एक है, क्योंकि यहाँ मैत्रेय बुद्ध की छवि है, जिन्हें वहाँ के भिक्षु भगवान बुद्ध के भविष्य का अवतार बताते हैं। घरेलू गैस सिलेंडर दो सौ रुपए हुआ सस्ता। बीते दिन केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि केंद्र सरकार के द्वारा घरेलू गैस सिलेंडर की कीमत में दो सौ रुपए की कटौती कर दी गई है। लेकिन बता दें कि यह कटौती सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए की गई है जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत सिलेंडर खरीदते हैं, जब उन्हें यह सिलेंडर नौ सौ तीन रुपए में मिलेगी, जो कि पहले एक हज़ार एक सौ तीन रुपए थी। वहीं अगर बिहार की राजधानी patna में इस योजना के तहत सिलेंडर की कीमत की बात करें तो अब यह सिलेंडर patna में एक हज़ार एक रुपए में मिलेगी, जो कि पहले एक हज़ार दो सौ एक रुपए में मिला करती थी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के तहत अब तक देश में नौ दशमलव पाँच करोड़ से ज्यादा को कनेक्शन दिए जा चुके हैं। वहीं केंद्र सरकार के द्वारा यह भी फैसला लिया गया है कि वह पचहत्तर लाख गरीब परिवारों को प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत गैस सिलेंडर का कनेक्शन मुफ्त में देगी। मालूम हो कि इस योजना के तहत सरकार की ओर से पहले ही दो सौ रुपए की सब्सिडी दी गई थी, जिसे अब एक बार फिर बढ़ाकर दो सौ कर दिया गया है। मालूम हो कि इस योजना का लाभ पाने वालों के लिए कुछ पात्रता निर्धारित की गई है, जिसके तहत आवेदक महिला होनी चाहिए, महिला की आयु अठारह वर्ष से अधिक होनी चाहिए, महिला बीपीएल परिवार से होनी चाहिए, महिला के पास बीपीएल कार्ड तथा राशन कार्ड होना चाहिए, आवेदक के परिवार के किसी सदस्य के नाम पर एलपीजी कनेक्शन नहीं होना चाहिए। मैथिली ठाकुर बनेंगी एनआईडीएम की ब्रांड एम्बेसडर। बिहार की बेटी और लोक गायिका मैथिली ठाकुर बहुत जल्द ही एनआईडीएम की ब्रांड एम्बेसडर बनने वाली हैं। बता दें कि इस बात की जानकारी खुद मैथिली ठाकुर के द्वारा एक प्रतिष्ठित अखबार दैनिक भास्कर के साथ हुए बातचीत में दी गई है। वहीं इसकी औपचारिक रूप से घोषणा आज यानी कि 30 अगस्त को कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब ऑफ दिल्ली में की जाएगी। मालूम हो कि मैथिली ठाकुर एनआईडीएम की पहली ब्रांड एम्बेसडर होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले भी मैथिली ठाकुर कई अलग अलग चीजों की ब्रांड एम्बेसडर रह चुकी हैं, जिनमें खादी, हैंडीक्राफ्ट, हथकरघा और बिहार पर्यटन विभाग शामिल है। इसके अलावा मैथिली ठाकुर को इसी साल जनवरी में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा अपना आइकन बनाया गया था और दो हज़ार लोकसभा चुनाव में वो बिहार में मतदाता जागरूकता अभियान भी चलाएंगी। आज आसमान में दिखेगा Super Blue Moon. आज यानी कि 30 अगस्त को आसमान में once in a blue moon की दुर्लभ घटना घटित होने वाली है। बता दें कि इसे ब्लू मून या Super Blue Moon कहा जाता है। हालांकि इस दौरान चांद नीला नहीं दिखाई देता, बल्कि चांद नारंगी रंग का दिखाई देता है। मालूम हो कि आकाशीय घटना बेहद ही रोमांचक होता है। सुपर मून नियमित चंद्रमाओं की तुलना में 16% अधिक चमकीला होता है और इसके साथ ही इस दिन चांद सामान्य पूर्णिमा से भी बड़ा दिखाई देता है। नासा के अनुसार यह घटना तब घटित होती है जब चंद्रमा पूर्ण होता है और उसकी कक्षा पृथ्वी के सबसे निकट होती है। खगोलीय स्थिति के कारण यह चंद्रमा अक्सर 10 साल में केवल एक बार दिखाई देता है, लेकिन कभी-कभी नीले सुपर मून के बीच का अंतराल 20 साल तक का हो सकता है। पीएचईडी इस महीने से देखेगा जलापूर्ति योजनाओं का मेंटेनेंस। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा दिए गए निर्देश के तहत शहरी और ग्रामीण जलापूर्ति योजनाओं का मेंटेनेंस पीएचईडी के द्वारा किया जाएगा। इसके लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। वहीं अगले महीने इस संबंध में मुख्य सचिव की अध्यक्षता में पीएचईडी, पंचायती राज विभाग और नगर विकास एवं आवास विभाग के बीच एक बैठक आयोजित की जाएगी, जिसके बाद पंचायती राज विभाग की पैंसठ हजार तीन सौ पचपन योजनाओं को पीएचईडी को हस्तांतरित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। मालूम हो कि पीएचईडी के पास पहले से स्वीकृत पद के मुताबिक संख्या बल कम थी। ऐसे में दो नए विभागों का काम बढ़ने के साथ विभाग के द्वारा पद सृजन को लेकर भी काम करना शुरू कर दिया गया है, ताकि जलापूर्ति के मेंटेनेंस व नई योजनाओं को लगाने में कोई दिक्कत का सामना न करना पड़े। पीएचईडी के मुताबिक पंचायती राज विभाग की 70% योजनाओं का हस्तांतरण हो चुका है और बाकी बचे योजनाओं का हस्तांतरण स्थल निरीक्षण के बाद किया जाएगा। स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के लिए करें आवेदन। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो कक्षा 12वीं पास कर चुके हैं और उच्चतर शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं, लेकिन आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होने की वजह से आपको इसमें परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा बिहार के युवाओं को उच्चतर शिक्षा प्राप्त करने के लिए स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के तहत अधिकतम 4 लाख रुपए तक ऋण उपलब्ध करवाए जाते हैं। ऐसे में इच्छुक विद्यार्थी इस योजना का लाभ जिला पंजीकरण सह परामर्श केंद्र यानी कि डीआरसीसी में अपना निबंधन कराकर इस योजना का लाभ ले सकते हैं। इस योजना का मुख्य उद्देश्य राज्य के युवाओं को उच्च शिक्षा के लिए प्रोत्साहित करने का है। बता दें कि इच्छुक विद्यार्थी ऑनलाइन आवेदन करने के लिए website H T T P S colon slash slash सात निश्चय डैश युवा U P mission dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बाढ़ के दौरान घर खाली करने पड़े तो अपनाएं ये सुरक्षित तरीका। इन दिनों बिहार में कई नदियां लाल निशान पर बह रही हैं। ऐसे में राज्य के कई क्षेत्रों में बाढ़ जैसी स्थिति बनी हुई है। इसी को देखते हुए बिहार सरकार के आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा बाढ़ से सुरक्षित रहने की जानकारी दी गई है, जिसके तहत अगर बाढ़ के दौरान यदि घर खाली करना पड़े तो कुछ सुरक्षा तरीकों को अपनाया जा सकता है।
ऐसी स्थिति में यदि आप घर खाली करते हैं तो फर्नीचर, अप्लायंस यानी कि घरेलू उपकरण को बिस्तर और मेज के ऊपर रखें। टॉयलेट बोल में रेत की बोरी रख दे और सभी नालों को ढक दे ताकि सीवर का पानी वापस घर के अंदर ना आए। बिजली और गैस के कनेक्शन बंद कर दे। इमरजेंसी किट, प्राथमिक उपचार पेटी और कीमती सामान अपने साथ रखें और स्थानीय अधिकारियों के अपील के बाद ही वापस अपने घर आएं। वहीं किसी भी आपातकालीन सहायता के लिए आपदा प्रबंधन विभाग के राज्य आपातकालीन संचालन केंद्र पर, जिसका हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 नौ चार दो शून्य चार या शून्य छह एक दो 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 नौ चार दो शून्य पाँच और टोल फ्री नंबर एक शून्य सात शून्य है पर संपर्क कर सकते हैं। जिला स्तरीय विज्ञान कांग्रेस के लिए आवेदन शुरू। राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संचार परिषद भारत सरकार के निर्देश पर S C E R T के द्वारा जारी किए गए कैलेंडर के अनुसार जिला स्तरीय विज्ञान कांग्रेस 10 अक्टूबर को आयोजित किया जाएगा। तो वहीं राज्य स्तरीय बाल विकास कांग्रेस 7 से 9 नवंबर तक आयोजित किया जाना है। बता दें कि जिला स्तरीय विज्ञान कांग्रेस के लिए आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत हो गई है। ऐसे में जिला स्तर पर चयनित बाल वैज्ञानिकों को राज्य स्तर पर विज्ञान कांग्रेस में शामिल होने का मौका मिलेगा। वहीं जो बाल वैज्ञानिक राज्य स्तर पर चयनित होंगे उन्हें राष्ट्रीय स्तर पर शामिल होने का अवसर मिलेगा। हर जिलों से 10-10 बाल वैज्ञानिकों का चयन किया जाएगा जो राज्य स्तरीय विज्ञान कांग्रेस में शामिल होंगे और फिर राज्य स्तर पर कुल 50 बाल वैज्ञानिकों का चयन किया जाएगा, जिनमें से 30 का चयन अंतिम रूप से राष्ट्रीय स्तर विज्ञान कांग्रेस के लिए किया जाएगा और फिर इन 30 बाल वैज्ञानिकों को राज्य स्तर पर पुरस्कृत किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन 27 से 31 दिसंबर तक होगा। इसमें 9वीं से 12वीं तक के छात्र शामिल हो सकते हैं। दरभंगा की राधा झा की बनाई स्पेशल Rakhi बांधेंगे पीएम मोदी। बिहार के दरभंगा जिले के खादी भंडार में रामबाग की कामगार राधा झा के द्वारा भाई बहन के प्रेम के त्योहार Raksha Bandhan के अवसर पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए एक स्पेशल Rakhi का निर्माण किया गया है, जो वह लेकर अपने पति के साथ दिल्ली पहुंच चुकी है, जहां वह यह Rakhi पीएम मोदी के कलाई पर बांधेंगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राधा झा के द्वारा पीएम मोदी के लिए जो यह स्पेशल Rakhi बनाई गई है उसकी खासियत यह है कि वह पूरी तरह इको फ्रेंडली है। इसे खादी के सूत और घास का प्रयोग कर बनाया गया है। मालूम हो कि राधा झा पीएम मोदी के लिए 10 अलग अलग Rakhi अपने साथ लेकर दिल्ली गई है। मालूम हो कि अगर राधा झा के द्वारा बनाई गई यह Rakhi चयनित होकर पीएम मोदी की कलाई पर बांधी जाती है तो यह दरभंगा के साथ साथ पूरे बिहार के लिए सम्मान की बात होगी। CISCE आयोजित कर रहा 6 से 11वीं तक के बच्चों के लिए राष्ट्रीय स्तर का टैलेंट सर्च परीक्षा। भारतीय स्कूल प्रमाण पत्र परीक्षा परिषद यानी कि CISCE के द्वारा विज्ञान प्रसार भारत सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के तहत एक स्वायत्त संगठन राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद, मानव संसाधन विकास मंत्रालय और एक गैर लाभकारी संगठन विज्ञान भारती के सहयोग से कक्षा 6 से 11वीं तक के बच्चों के लिए एक राष्ट्रीय स्तर का टैलेंट सर्च परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है, जिसका नाम विद्यार्थी विज्ञान मंथन रखा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह परीक्षा ओपन बुक परीक्षा होगी, जो कि 29 अक्टूबर और 30 अक्टूबर को आयोजित किया जा सकता है। बता दें कि इसमें रजिस्टर करने की आखिरी तारीख 15 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है।
प्रदेश में मौसम बना रहेगा शुष्क। इस बार के मानसून से हर कोई हैरान है। अब तक मानसून का दो तिहाई हिस्सा समाप्त हो गया है, उसके बाद भी प्रदेश का एक बड़ा हिस्सा बाढ़ की मार झेल रहा, तो वहीं दूसरी तरफ सुखाड़ जैसे हालात है। अगस्त महीने में अगर बारिश की बात की जाए तो अब तक 50 प्रतिशत से भी कम बारिश दर्ज की गई है, जबकि सितंबर महीने में साल 2015 से भी कम बारिश दर्ज करने की बात कही जा रही है। मीडिया में चल रही खबरों की माने तो इस साल का अगस्त महीना इतिहास का दूसरा सबसे ड्राई अगस्त महीना होने वाला है। इधर पटना मौसम विज्ञान केंद्र की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में अगले तीन दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री तक की बढ़ोतरी की बात कही गई है, जिसके कारण राज्य से उमस युक्त मौसम रहने की संभावना जताई जा रही है। विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार 2 सितंबर तक मानसून टर्फ लाइन किसी भी समय अपना रास्ता बदल सकता है, इसलिए कुछ एक स्थानों पर हल्की बारिश होने की संभावना है। हालांकि विभाग की तरफ से जारी अपडेट में यह बताया गया है कि 30 अगस्त से लेकर 2 सितंबर तक प्रदेश में बारिश को लेकर कोई भी चेतावनी जारी नहीं की गई है। बड़े नगरों की तरह विकसित होंगे बिहार के ये अंठावन छोटे शहर। बिहार के वैसे छोटे अंठावन शहर जिनका तेजी से शहरीकरण होने से आबादी बढ़ रहा है और वे दूसरी ओर तीसरी श्रेणी में आते हैं, उन्हें बड़े नगरों की तरह विकसित किया जाएगा, जिसमें सभी मूलभूत नगरीय सुविधाएं उपलब्ध होंगी। इसके आधार पर ही टाउन प्लान तैयार किया जा रहा है। बता दें कि इसके अंतर्गत राज्य के 18 नगर निगम तो वहीं 40 नगर परिषद क्षेत्र शामिल हैं, जिनके नगर निकायों से नगर विकास एवं आवास विभाग के द्वारा बोर्ड की बैठक करके परियोजना स्वीकृति का प्रस्ताव भेजने के लिए कहा गया है। इस संबंध में विभाग के परियोजना पदाधिकारी सह अपर निदेशक के द्वारा सभी निकायों को पत्र लिखा गया है। बता दें कि इस योजना को मूर्त रूप देने के लिए बीते वर्ष दो हजार तेईस चौबीस में चार सौ छियासठ करोड़ उनतीस लाख रुपए आवंटित किए गए हैं। वहीं इसके अलावा शहरी आधारभूत संरचना विकासशील फंड से भी केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा राशि प्रदान की जाएगी। छात्राओं के स्वच्छ शौचालय और अन्य व्यवस्था पर बिहार सरकार को मिली मोहलत। बीते दिन Patna High Court के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा राज्य में छात्राओं के लिए स्वच्छ शौचालयों और अन्य व्यवस्था के अभाव के मामले पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट के द्वारा राज्य सरकार को हलफनामा दायर करने के लिए दो सप्ताह का मोहलत दिया गया है। बता दें कि पिछली सुनवाई में कोर्ट के द्वारा जवाबी हलफनामा पर असंतोष जाहिर करते हुए राज्य सरकार को निर्देश दिया गया था कि राज्य के सभी स्कूलों में छात्राओं की संख्या में समुचित अनुपात में शौचालयों एवं सैनिटरी नैपकिन को नष्ट करने वाली मशीनों की व्यवस्था हेतु एक जरूरी दिशा निर्देश तैयार करे। वहीं कोर्ट की ओर से राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव को यह भी निर्देश दिया गया था कि इस संबंध में एक कमेटी गठित की जाए। अब इस मामले पर अगली सुनवाई कोर्ट के द्वारा दो सप्ताह बाद की जाएगी। ट्रक पर लोड 40 लाख की विदेशी शराब बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं।
हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्करों के द्वारा तस्करी के लिए आए दिन नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला बिहार के muzaffarpur जिले के अहियापुर थाना क्षेत्र का है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर अहियापुर पुलिस के द्वारा फतेहपुर चंदन बखरी के पास घेराबंदी कर एक ट्रक की छापेमारी करते हुए उसमें से भारी मात्रा में विदेशी शराब बरामद किया गया है, जिसकी कीमत चालीस लाख रुपए बताई जा रही है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा दो कारोबारी को भी गिरफ्तार किया गया है और ट्रक के आगे बाइक से चल रहे लाइनर के बाइक को भी जब्त किया गया। फिलहाल इस मामले की जांच कर आगे की कार्यवाही की जा रही है। बता दें कि इस बात की जानकारी एएसपी टाउन अवधेश दीक्षित के द्वारा दी गई है। आकाशवाणी भूमिगत मेट्रो स्टेशन के लिए जगह तय। पटना मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का आकाशवाणी भूमिगत मेट्रो स्टेशन राजधानी पटना का दिल और केंद्र कहे जाने वाले फ्रेजर रोड पर स्थित होगा। बता दें कि इस स्टेशन की लंबाई 235 मीटर होगी और गहराई भूतल से 16 मीटर नीचे होगी। मालूम हो कि इस भूमिगत मेट्रो स्टेशन में फ्रेजर रोड इलाके के पैदल यात्री मेट्रो के भुगतान क्षेत्र में प्रवेश किए बगैर प्रस्तावित सबवे से सड़क के एक ओर से दूसरी ओर आसानी से जा सकेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आकाशवाणी भूमिगत metro station Fraser road, SP Verma road, exhibition road, Gandhi Maidan, Dak Bangla, Patna station, station road, Mauryalok आदि क्षेत्रों के लोगों के निर्बाध आवागमन के लिए प्रस्तावित है। इस स्टेशन के दो तले होंगे, माइनस एक पर काम कोर्स होगा और उसके नीचे माइनस दो पर प्लेटफॉर्म होगा। यहाँ यात्रियों को टिकट काउंटर, शौचालय, सुरक्षा जांच आदि सुविधाएं मिलेंगी। स्टेशन में तीन प्रवेश और निकास द्वार होंगे। पैदल यात्रियों के लिए सबवे की सुविधा होगी। आपातकालीन और आकस्मिक स्थिति के लिए भी व्यवस्थाएं होंगी। इंडिया की बैठक से पहले लालू यादव का बड़ा दावा। बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव बिहार की राजधानी पटना से मुंबई रवाना होने के दौरान मीडिया से बातचीत करते हुए कहा गया कि वे नरेंद्र मोदी के नरेटी पर चढ़ने जा रहे हैं। उन्होंने केंद्र सरकार को खुली चुनौती देते हुए कहा कि हमने मोदी की नरेटी पकड़ रखा है। वह बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा इस दौरान कहा गया कि बिहार ने देश को दिशा देने का काम किया है। अगस्त के महीने में ही पिछले साल बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी थी, उसके बाद ही हम लोगों ने विपक्षी एकजुटता की बात की थी। तब भाजपा जैसे दलों ने इस स्तर पर कई तरह का कटाक्ष किया था, लेकिन अब अगस्त का महीना आया है और अब तक इंडिया के दो बैठक हो चुके हैं। अब तीसरी बैठक मुंबई में होने जा रही है। भाजपा के नेताओं की बढ़ाई गई सुरक्षा। बीते दिन केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा भाजपा के कई नेताओं की सुरक्षा को बढ़ाने की घोषणा की गई है, जिसमें बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी की सुरक्षा को बढ़ाते हुए उन्हें जेड श्रेणी की सुरक्षा दी गई है, तो वहीं नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा को वाई श्रेणी की सुरक्षा दी गई है। इनके अलावा एमएलसी दिलीप जायसवाल और राजू सिंह को एक्स श्रेणी की सुरक्षा दी गई है। बता दें, केंद्र सरकार के द्वारा समय समय पर अलग अलग नेताओं की सुरक्षा की समीक्षा करते हुए उसके अनुरूप उसे घटाने बढ़ाने का काम किया जाता है। ऐसे में सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा मौजूदा समय में बिहार के दो प्रमुख चेहरे हैं और ये अक्सर बिहार में दौरा करते रहते हैं। ऐसे में नेताओं की सुरक्षा को बढ़ाते हुए जेड और वाई श्रेणी की सुरक्षा दी गई है।
लोकसभा चुनाव को लेकर सीएम नीतीश का दावा। इन दिनों देश में समय से पहले लोकसभा चुनाव कराए जाने की चर्चा तेज हो गई है। इस बीच बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा दोबारा ऐसी आशंका जताते हुए कहा गया है कि बीजेपी सरकार समय से पहले आम चुनाव करवा सकती है। ऐसे में विपक्षी दलों को जल्द से जल्द एकजुट होने की जरूरत है। मालूम हो कि नीतीश कुमार के द्वारा इससे पहले भी जून महीने में कहा गया था कि समय से पहले भी चुनाव हो सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नीतीश कुमार से पहले टीएमसी चीफ और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के द्वारा भी दावा करते हुए कहा गया था कि केंद्र सरकार दिसंबर 2023 में लोकसभा चुनाव करवा सकती है। उन्होंने चुनाव प्रचार के लिए हेलीकॉप्टर भी बुक कर लिए हैं। उन्होंने कहा था कि अगर बीजेपी को तीसरी बार देश की सत्ता मिल जाती है तो देश में तानाशाही बढ़ जाएगा। केएल राहुल के फिटनेस पर आया बड़ा अपडेट। आज से एशिया कप 2023 की शुरुआत हो रही है। इसी बीच भारतीय टीम के हेड कोच राहुल द्रविड़ के द्वारा स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत करते हुए विकेटकीपर बल्लेबाज केएल राहुल के फिटनेस को लेकर एक बड़ा अपडेट दिया गया है। उन्होंने कहा कि केएल राहुल शुरुआती दो मैचों में खेलते नजर नहीं आएंगे। वहीं बीसीसीआई की ओर से भी एक्सपर्ट ट्वीट कर केएल राहुल के फिटनेस को लेकर जानकारी देते हुए लिखा गया है कि केएल राहुल वास्तव में अच्छी प्रगति कर रहे हैं, लेकिन एशिया कप 2023 के भारत के पहले दो मैचों पाकिस्तान और नेपाल के खिलाफ के लिए उपलब्ध नहीं होंगे। इसकी जानकारी मुख्य कोच राहुल द्रविड़ के द्वारा दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि टीम इंडिया एशिया कप 2023 का अपना पहला मैच पाकिस्तान के खिलाफ 2 सितंबर को खेलने वाली है, तो वहीं दूसरा मैच नेपाल के खिलाफ 4 सितंबर को खेलेगी। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। दारा शिकोह को सोलह सौ उनसठ में औरंगजेब द्वारा फांसी दी गई। भारतीय संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए डॉक्टर भीमराव आंबेडकर के नेतृत्व में एक समिति का गठन उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया। समाजवादी पार्टी के नेता मुलायम सिंह यादव 2003 में तीसरी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने 2009 में चंद्रयान प्रथम औपचारिक रूप से समाप्त कर दिया। हिंदी विकिपीडिया एक लाख का आंकड़ा पार करने वाला प्रथम भारतीय भाषा विकिपीडिया संस्करण 2011 में बना। अकबर का पुत्र एवं मुगल वंश का शासक जहांगीर सलीम का जन्म पंद्रह सौ उनसठ को हुआ था। भारत की आजादी के लिए फांसी के फंदे पर झूलने वाले अमर शहीदों में से एक कनाई लाल दत्त का जन्म अठारह सौ अट्ठासी को हुआ था। भारतीय राजनीतिज्ञ और पूर्व लोकसभा अध्यक्ष सरदार हुकुम सिंह का जन्म अठारह सौ पंचानवे को हुआ था। हिंदी जगत के प्रमुख साहित्यकार भगवती चरण वर्मा का जन्म उन्नीस सौ तीन को हुआ था। गीतकार शैलेंद्र का जन्म उन्नीस सौ तेईस को हुआ था। भारतीय सेना का एक सैनिक बाबा हरभजन सिंह का जन्म उन्नीस सौ इकतालीस में हुआ। भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर ओसबोर्न स्मिथ का निधन 30 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था। हिंदी साहित्यकार जीपी श्रीवास्तव का निधन उन्नीस सौ छिहत्तर को हुआ था। प्रख्यात उद्योगपति कृष्ण कुमार बिरला का निधन 2008 को हुआ था। प्रसिद्ध इतिहासकार विपिन चंद्र का निधन 2014 को हुआ था। आज के दिन को लघु उद्योग दिवस के रूप में भी मनाया जाता है।
वेलकम में आज हम बात करेंगे पीएम वानी योजना के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे पीएम वानी योजना के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि सोशल मीडिया पर शेयर किए जा रहे एक पत्र में पीएम वानी योजना के तहत सात सौ पचास रुपए शुल्क के बदले वाईफाई पैनल, पंद्रह हजार रुपए किराया और नौकरी देने का वादा किया जा रहा है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र फर्जी है। Department of telecommunications government of India ऐसे किसी भुगतान की मांग नहीं करता है। व्हाट्सएप आपकी प्राइवेसी को और बेहतर बनाने के लिए ला रहा ये फीचर। मेटा व्हाट्सएप वॉइस और वीडियो कॉल को और सुरक्षित बनाने के लिए एक नए फीचर पर काम कर रहा है। अपनी प्रोटेक्ट आईपी एड्रेस नाम के एक फीचर पर काम कर रही, जो कॉल्स के दौरान आपको फोन के आईपी एड्रेस को सेफ रखेगा, यानी कॉलर स्ट्रेस नहीं कर पाएंगे। आईपी एड्रेस की मदद से आपकी लोकेशन का पता लगाया जा सकता है और आपके साथ कोई भी कुछ गलत कर सकता है। समस्या और यूजर्स की प्राइवेसी को बेहतर बनाने के लिए कंपनी इस नए फीचर को ऐप में लाने वाली है। नया फीचर आपको कॉल प्राइवेसी सेटिंग के अंदर दिखेगा। इस फीचर को ऑन करने के बाद आपकी कॉल्स व्हाट्सएप के सर्वर के द्वारा सिक्योर की जाएगी और स्ट्रेस करना मुश्किल हो जाएगा। हालांकि इस फीचर को ऑन रखने से कॉल की क्वालिटी में कमी आ सकती है, क्योंकि व्हाट्सएप के सर्वर के माध्यम से एन्क्रिप्शन और रूटिंग प्रोसेस होती है। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है। फिलहाल ये अपडेट एंड्रॉइड बीटा के दो दशमलव दो तीन दशमलव एक आठ दशमलव एक पाँच वर्जन में देखा गया है। आने वाले समय में कंपनी इसे सभी के लिए रोल आउट कर सकती है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपा करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में भारतीय महिलाओं ने विश्व शूटिंग चैंपियनशिप 2023 के फ्री पिस्टल में कौन सा मेडल जीता है? Option A gold medal, option B silver medal, option D bronze medal, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गोल्ड मेडल। अगला सवाल, हाल ही में जीबी संस्कृति कार्य समूह की बैठक कहां में संपन्न हुई है? Option A Varanasi, option B Surat, option C Allahabad, option D Lucknow. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए वाराणसी। अगला सवाल, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 23 अगस्त को कौन सा डे मनाने की घोषणा की है? Option A national space day, option B SAARC day, option C लघु उद्योग दिवस, ऑप्शन डी खेल दिवस।
इसका सही उत्तर है option A national space day. अगला सवाल, मुगल काल में बिहार आने वाले प्रथम विदेशी यात्री इनमें से कौन थे? Option A Mulla Takiya, option B Abdul Latif, option C Mohammad Sadiq, option D Mulla Behbahani. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मुल्ला ताकिया। अगला सवाल, निम्नलिखित यूरोपीय यात्रियों में कौन बिहार नहीं आया था? Option A Manrique, option B John Marshall, option C Francois Bernier, option D Peter Mundy. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी फ्रांसियो बर्नियर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुसरत बनू, जितेंद्र कुमार, मौसमी, ललन कुमार चंद्रवंशी, विकास दास, राजीव कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, रंजीत मिश्रा, मोहम्मद फहीम, धनंजय कुमार, आर के सिंह, मोतीलाल यादव, अनवर करीम खान, अवधेश कुमार, दिनेश केटी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Rakhi के मौके पर आप देश की तमाम बहनों को क्या संदेश देना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।